कि अभी सीट जो है वो खाली नहीं है, बाहर का जो सारा सीट है ऑक्यूपाइड है, लोग खा रहे हैं, अंदर का जो सारा सीट है वो ऑक्यूपाइड है। और बहुत ज़्यादा हेवी क्वांटिटी में मटन बनता है, मतलब डेढ़ सौ किलो के आसपास आप समझ लीजिए कि पार रहता है यहाँ पे, सब कुछ मिला के, स्टू और वो ताश मिला के डेढ़ सौ किलो पार। और ये देखिए सारा मसाला जो है ये जाने वाला है मटन में। तो एक अलग किस्म का यहाँ का रेसिपी होता है, अलग किस्म का स्टाइल होता है और शायद ही कहीं आपको पूरे Bihar में इस तरह का रेसिपी देखने को मिले। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि बीच बीच में जो है वो कट लगाया जाता है, मतलब ये मटन जो है इतना फास्ट बनता है, इस इसका ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है कि इस तरह से कट लगा लगा के हर एक पीस पर ध्यान देते हैं, हर एक पीस में ऐसे ऐसे कट लगाते हैं, कट लगा के इसे स्प्रेड करते हैं ताकि अंदर तक जो है वो पक जाए। इधर जो है डिमांड आप देख सकते हैं कि इतना सारा जो प्लेट है ये निकाला गया है, लोगों को ले जाके दिया जा रहा है। ये सारा जो है ये निकाल के रखे हैं कस्टमर के लिए, सारा जो आप मटन देख रहे हैं। तो ये जो है ये क्या है आपको अच्छे से पता है, आपका मेरा हम सभी का फेवरेट सा मटन। और आज का ये जो वीडियो है ये भी होने वाला है मटन का। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। और आज जिस जगह पर आए हैं ये समझिए कि Bihar का one of the best place है मटन के लिए। मतलब इतना शानदार मटन रेयरली कहीं देखने को मिलेगा आपको। फिलहाल हम लोग हैं मुजफ्फरपुर में, Patna में नहीं है, मुजफ्फरपुर में है। और मुजफ्फरपुर में आए हैं अमर Meat के पास। पहले भी बना चुके हैं यहाँ का, एक डेढ़ साल पहले भी वीडियो जो है वो बना चुके हैं, बट जो बनाने का प्रोसेस है वो आपको नहीं दिखाया था कि कैसे ये शानदार सा मटन बनता है, क्या क्या स्टेप्स होता है, क्या मसाला डलता है। आज के इस वीडियो में वो सब दिखाने वाले हैं। लोकेशन है लक्ष्मी चौक, मुजफ्फरपुर में हम लोग हैं, लक्ष्मी चौक के पास। खचाखच भीड़, सारा टेबल भरा पड़ा, लोग जो है मतलब इतना ज़्यादा पसंद आता है लोगों को यहाँ का मटन की कहीं भी जगह मिले बैठ के मटन खा रहे हैं। हम लोग भी कैसे कैसे जगह बना के ये इंट्रो वाला पार्ट जो ये शूट कर रहे हैं। और सुनने में जैसा आया है डेढ़ सौ किलो पार रहता है, मतलब डेढ़ सौ से दो सौ किलो के आसपास टोटल मटन का कंजम्पशन है यहाँ पर। और इधर जो है चावल वावल फट रहा है, चावल चढ़ने वाला है, मटन स्टू का काम इधर चल रहा है, Mutton taash का काम उधर चल रहा है। इधर देख सकते हैं कि लोग बैठ के खा रहे हैं, अंदर भी खा रहे हैं। कैसा लग रहा है भैया मटन यहाँ का?
बहुत बेस्ट है भैया।
बहुत बेस्ट एकदम है। मुजफ्फरपुर के ही रहने वाले हैं आते रहते हैं यहाँ खाने के लिए, है ना?
जी। हाँ हाँ बिल्कुल हाँ।
अब जितना मन से खा रहे हैं समझ में आ रहा है कि बेस्ट होगा,
हाँ बिल्कुल है बेस्ट।
तो समझ सकते हैं, मतलब इतना भीड़ है, इतना बन रहा है तो बेस्ट होगा तभी बन रहा है। चलते हैं, जो बनाने का प्रोसेस है मटन का वो आपको दिखाते हैं, खाएंगे, एक बार फिर से यहाँ का टेस्ट आप तक पहुँचाएंगे। उधर जो है वो हांडी में मटन आ चुका है, यही मटन जो है अभी बनने वाला है। मतलब मॉर्निंग वाला लॉट जो है खत्म हो गया, चालीस किलो के आसपास जो मटन है वो बना था खत्म। और ये दूसरा <laughs> लॉट आया और अंदर देखिए भीड़, कहीं भी कोई जगह आपको खाली दिख नहीं रहा होगा। लोग खा चुके हैं, पैक करवा चुके हैं, कुछ खाने आए हैं, हर लोगों का भीड़ है। और अभी जो है मटन को बनाने का प्रोसेस आपको दिखाते हैं।
चालीस से पचास किलो।
चालीस से पचास किलो, दो तीन लॉट जो है यहाँ बनते रहता है। ये दिन वाला लॉट तो सुबह वाला लॉट ख़त्म। और ये मसाला है आपका, क्या क्या है इसमें, मसाले में क्या है?
ये मसाला हो गया, इसमें सभी मसाला है, केवल प्याज छोड़ के सर।
प्याज छोड़ के सब कुछ, जैसे कि क्या क्या मतलब?
जी। धनिया हो गया, मरीच हो गया, मिर्चा हो गया, लहसुन हो गया और जीरा हो गया, अदरक नहीं, मीट मसाला नहीं।
हाँ ठीक है, हाँ। अदरक नहीं यूज़ करते हैं, मीट मसाला वो भी नहीं यूज़ करते हैं, सारा अपना खुद का मसाला सब है।
जी जी।
ठीक है, तो ये सारा मसाला रेडी है। और ये देखिए ये सारा मसाला जो है ये जाने वाला है मटन में। तो एक अलग किस्म का यहाँ का रेसिपी होता है, अलग किस्म का स्टाइल होता है, और शायद ही कहीं आपको पूरे Bihar में इस तरह का रेसिपी देखने को मिले। कहीं भी हम लोग जाते हैं तो प्याज डाले, हल्का वो फ़ौरन लगाए, प्याज डाले, मसाला भुने, मटन डाले, ये सब कॉन्सेप्ट होता है। बट यहाँ का सिस्टम अलग है, कोई प्याज यूज़ नहीं होता है।
ये नमक हो गया।
ठीक है, अब आ गया ऊपर से नमक। तो आपका मटन स्टू जो है भैया उसमें प्याज यूज़ होता है, ताश में प्याज नहीं यूज़ होता है ना?
जी, ताश में नहीं। जी नहीं।
ठीक है। और सुबह वाला आपका एक लॉट खत्म हो गया, ये दिन वाला लॉट बन रहा है अभी।
जी।
फिर शाम में फिर से एक लॉट बनता है, बनता है,
अभी तो स्टार्टिंग हुआ है, बनते रहता है।
बनते रहता है ऐसा ऐसा लॉट। वाह वाह वाह। तो तीन चार लॉट भी ऐसा बन गया तो समझ लीजिए कि डेढ़ सौ किलो मटन तो ऐसे ही पहुंच रहा है। इसके अलावा स्टू अलग बनता है।
ये हो गया सर हल्दी।
ये हो गया हल्दी।
जी।
अच्छा, तो मसाले में हल्दी नहीं था, ठीक है।
मसाला में ऊपर से हल्दी डालते हैं।
ऊपर से जो है हल्दी डाला जाता है, मसाले में जो है हल्दी नहीं था, बाकी का चीज़ जो था वो वो मिक्स था। और हाइजीन का भी प्रॉपर ध्यान रखा जा रहा है, ग्लव्स व्लव्स जो है पहन के काम हो रहा है। ये जो ये भी आपको रेयरली देखने को मिलेगा कि Patna में हम लोग शूट, Bihar में कहीं शूट कर रहे हैं ग्लव्स पहन के। और ये सारा जो मटन है इसे अब मसाले में मिक्स किया जाएगा, मतलब साना जाएगा। ये थोड़ा देसी टर्म यूज़ करेंगे तो फील ज़्यादा आएगा। सारा जो मटन है उसे मसाले में साना जाएगा और ये देखने का भी अपना एक अलग फील है, ये अलग एक, एक वाइब देता है हम जैसे फूडी लोग को। भैया आप तो दिन भर ऐसे मतलब मसाला सानते रहते होंगे नहीं?
अभी मिला लिए, फिर मटन आता है, फिर मिलाते हैं सर इसी तरह।
हाँ, मतलब मटन मिला मिला के आपका बॉडी पूरा बन गया है।
जी सर।
<laughs> अच्छे से जो है सारा मसाला को मटन में किया जा रहा है मिक्स। एकदम देख सकते हैं भैया खुद भी घूम घूम के नाच नाच के जो है सारा मसाला को कर रहे हैं मिक्स। और मिक्स होना भी इम्पोर्टेंट है यहाँ पे, सारा मसाला अच्छे से हर एक पीस तक पहुँच जाए, उसके बाद जो है बनाने का प्रोसेस स्टार्ट होता है। इसमें भैया देख रहे हैं कि कलेजी मतलब सारा पोर्शन है, नहीं चुस्ता उस्ता कलेजी सब कुछ है।
जी
और खसी का साइज़ भी आपका छोटा रहता है, क्या साइज़ रहता है लगभग?
जी। चार से पाँच,
बस चार किलो का खसी,
चार से पाँच किलो रहता है, छः के जी के भी रहता है।
तब तो छः किलो से नीचे ही रहता है, चार पाँच किलो का यूजुअली रहता है।
जी।
तभी हम देखें पीस भी बहुत छोटा, आपका चुस्ता भी बहुत छोटे साइज़ का है।
और अब जो है मटन को अंदर ले जाएंगे, अंदर में ही बनता है। और ये देखिए पचास किलो अकेले उठा के ले जा रहे हैं।
हाँ भैया,
अंदर का क्राउड तो आपको दिखाई ही है, कितने लोग जो है खा रहे हैं। लगातार जो है मटन यहाँ बनते रहता है। मिक्स वाला काम जो है वो हो गया और अब नेक्स्ट जो है इस ट्रे के ऊपर मटन को बनाना है। और सरसों तेल जो है इसमें जाने वाला है। तेल का पूरा इस्तेमाल होता है, तेल को पूरा यूज़ करके बनाते हैं। ये गया पूरा एक पैकेट सरसों तेल। नेक्स्ट जो है इधर देख सकते हैं कि सरसों तेल हो गया गरम और पूरा गरम करने के बाद ऊपर से जो पीस है वो डाला गया। मसाले में मिक्स किए हैं, मैरिनेट बहुत देर तक नहीं करते हैं, बस मसाला मिक्स करते हैं, तेल को गरम करते हैं और डाल देते हैं। आप देख रहे हैं कि कहीं से कोई प्याज का इस्तेमाल नहीं है, कोई प्याज को यूज़ नहीं किया गया है। तेल का जो छींटा वीटा है वो आ रहा है और सब छींटे को बर्दाश्त करते हुए आपको ये जो विजुअल्स है वो दिखा रहे हैं। प्लस आप इधर देखिए कहीं से खड़े होने का भी जगह नहीं, इतना ज़्यादा क्राउड है। लोग कैसे कैसे बैठे हुए हैं, खड़े हैं, मतलब इतना कंजस्टेड सा एरिया है, इतना ज़्यादा क्राउड है, इसी में काम हो रहा है, इसी में मटन बन रहा है, इसी में हम लोग मटन का रेसिपी शूट कर रहे हैं। बनाने का यही ट्रिक है कि पूरा जो है ये स्प्रेड करते हैं, हर एक पीस को जो है प्रॉपर टेम्परेचर मिले वो प्रोवाइड किया जाता है और इसी वजह से जल्दी बनता है। ये ऊपर से जा रहा है ये कलेजी वलेजी जो है वो। भैया कितना समय लगेगा ये पकने में?
बीस से पच्चीस मिनट सर।
बीस मिनट में तैयार?
जी
बीस मिनट पूरा मटन रेडी हो जाता है।
Okay sir.
वाह। तो अभी पाँच मिनट का समय जो है वो बीता है और इसी तरीके से पाँच पाँच मिनट पर ढक्कन है वो लगाते हैं, फिर पाँच मिनट का ढक्कन निकालते हैं और पकाते हैं। यही सिस्टम होता है यहाँ मटन को पकाने का। अभी बगल वाला जो ट्रे है इसमें ही मटन चढ़ने वाला है, ढक्कन लग गया, पकते रहेगा पाँच मिनट, पाँच मिनट का फिर खोलेंगे, स्प्रेड करेंगे, बीस पच्चीस मिनट में कहानी ख़त्म। तो ऐसा नहीं कि यहाँ सिर्फ Mutton taash मिलता है, आप देख सकते हैं कि ये बड़े बड़े कढ़ाई में जो है मटन स्टू भी बनते रहता है। मतलब एक कढ़ाई अभी ख़त्म हुआ नहीं है और जो दूसरा कढ़ाई इधर है बन रहा है। भैया ये क्या मटन स्टू बन रहा है?
हाँ, मटन स्टू बनना है।
तो इधर जो है आपका ये ख़त्म होने वाला है इसलिए दूसरा बनाना स्टार्ट कर दिया है।
हाँ,
इसका मतलब कितना क्वांटिटी रहता है यहाँ पे?
बीस बाईस।
बाईस किलो के आसपास मटन स्टू बनता है।
हाँ।
मटन स्टू जो है इधर बनाया जा रहा है। अंदर में जो है ये रोटी का डिपार्टमेंट है और इधर जो है बाहर में ये है चावल, चावल यहाँ रखा हुआ है, तो लोग आके यहाँ चावल मटन भी जो है वो खा रहे हैं। तो लगभग दस पंद्रह मिनट का जो है समय बीत चुका है इसे चढ़ाए हुए। भैया कितना समय इसमें लगेगा? और
अब इसमें दस से पंद्रह मिनट लगेगा।
दस पंद्रह मिनट और लगेगा। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि बीच बीच में जो है वो कट लगाया जाता है। मतलब ये मटन जो है इतना फास्ट बनता है, इस इसका ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है कि इस तरह से कट लगा लगा के हर एक पीस पर ध्यान देते हैं, हर एक पीस में ऐसे ऐसे कट लगाते हैं, कट लगा के इसे स्प्रेड करते हैं ताकि अंदर तक जो है वो पक जाए।
मतलब आमतौर पे आप कहीं मटन का मेकिंग देखिएगा तो बल्क में डाले, मिक्स किए, वेट किए, बना दिए। यहाँ जैसा आपको हर पीस को इतना ज़्यादा मतलब टाइम देना, हर पीस पे ये जो एफर्ट देना, ये नहीं दिखेगा। हर पीस पे देखिए, इवन कलेजी पे भी कट लगाएं, हर पीस पे चार पांच ऐसा ऐसा कट लगा के तब इसे फैला के रखते हैं ताकि अंदर तक जो है वो पक जाए, जो मसाला है वो अंदर तक घुस जाए। कट लगाएं, कट लगाने के बाद ये वाला जो एरिया है, ये वाला जो ट्रे है, इसके ऊपर सारे पीस को रख दिए पकाने के लिए। ये क्या हो गया भैया?
ये फाइनल मसाला हो गया, गरम मसाला हो गया।
अच्छा, ये फाइनल आपका जो गरम मसाला है वो हो गया। ये गरम मसाला को ऊपर से ऐसे स्प्रेड किया गया, बहुत स्ट्रॉन्ग से ये गरम मसाला, डब्बा खुला, खुशबू आना शुरू। इधर जो है डिमांड आप देख सकते हैं कि इतना सारा जो प्लेट है ये निकाला गया है, लोगों को ले जाके दिया जा रहा है। ये सारा जो है ये निकाल के रखे हैं कस्टमर के लिए, सारा जो आप मटन देख रहे हैं। और इधर जो है कस्टमर का भीड़ देखिए, डिमांड जो है वो आ चुका है हमारा Mutton taash. मतलब बहुत इंतज़ार के बाद फाइनली जो Mutton taash है वो आ चुका है। लास्ट टाइम हम लोग खाए थे भूंजा के साथ, इसलिए इस बार भूंजा नहीं लिए, रोटी के साथ खाएंगे। पीस जो है ये देखिए आप, ये जो हड्डी है, ये हड्डी देख के ही आपको समझ में आ रहा होगा कि खसी कितना छोटा होता है। मतलब चार पाँच किलो के बताए हैं, छः किलो मैक्सिमम उसी साइज़ का खसी होता है। सारा ये जो ग्रेवी है ये तेल का ग्रेवी है, ये कोई प्याज का ग्रेवी नहीं है, ये तेल का ग्रेवी है। मसाला डालें, तेल डालें, कोई प्याज नहीं। रेट की बात करें तो दो सौ चालीस रुपये में मिलता है चार पीस। दो सौ चालीस रुपये रेट है, जिसमें कि आपको मिलेगा चार पीस। रेट कोई ऐसा बहुत सस्ता नहीं है, बहुत महंगा नहीं है, जो रे, मतलब रेट होना चाहिए बस वो रेट है। तो ऐसा नहीं है कि रेट के वजह से जो है लोग आ रहे हैं, चीज़ में दम है इसलिए लोग आ रहे हैं। हमारा जो फेवरेट पीस है उसका ध्यान रखा गया है, वो दिया गया है। साथ में ये हो गया चर्बी जो कि कॉम्प्लीमेंट्री है। अब जो है करते हैं ट्राई। सबसे पहले जो है ये रोटी को लेते हैं और खाते हैं थोड़ा चर्बी को। सुबह से कुछ नहीं खाए, तीन बजने वाला है। ब्रेकफास्ट जो है, ब्रेकफास्ट लंच ब्रंच जो कहें सब आज एक ही साथ होने वाला है। ये लिए ज़रा सा चर्बी, जितना अनहेल्दी बनाया जा सकता है उतना बना के आज खाएंगे क्योंकि उसी में ज़्यादा स्वाद आएगा। चर्बी। अब जो है इधर लेते हैं तेल। हाँ हा हा, हर बार की बात ही इस बार भी बिल्कुल सेम स्वाद। मटन का खुद का टेस्ट जो है वो मिल रहा है बहुत अच्छा था। प्याज का कोई डोमिनेंस नहीं। आमतौर पर जो हम लोग मटन खाते हैं उसमें प्याज मटन मिक्स टेस्ट आता है, बट यहाँ सिर्फ मटन का टेस्ट, तेल जो है बिल्कुल भी कच्चा नहीं लगेगा। मटन बहुत एक्सेस सॉफ्ट नहीं और हार्ड नहीं, बीच का जो रहना चाहिए बस वो है। रसगुल्ला भी नहीं बोलेंगे इसे और पत्थर भी नहीं बोलेंगे इसे, बीच का है। ये आगे और थोड़ा सा तेल। हम्म अगर आप हमसे पूछेंगे Bihar का एक जगह बताइए जहाँ की मटन ट्राई करना चाहिए, ये जगह हम बताएंगे। आज से एक डेढ़ साल पहले भी बताए थे सेम चीज़, आज भी उसी बात पर कायम है। ज़बरदस्त स्वाद होता है, हमको तो बहुत अच्छा लगता है। अपना अपना टेस्ट होता है सबका, हमको बहुत पसंद आता है यहाँ का टेस्ट। शब्दों में बताएं कि कैसा टेस्ट है, तो जब हम लोग मटन बनाते हैं, भूंजा हुआ जो मटन निकाल देते हैं, हल्का उससे मिलता जुलता समझिए टेस्ट है, भूंजा हुआ टेस्ट आएगा, कोई प्याज का मिठास नहीं, तीखापन भी नहीं, बहुत तीखा वीखा नहीं, कोई खास बहुत ज़्यादा गोलकी का फ्लेवर नहीं, बेसिक मसालों का स्वाद, मटन क्वालिटी इतना ज़बरदस्त है कि टेस्ट जो इनहेंस हो रहा है। लास्ट बाइट लेते हैं ये चर्बी के साथ, ख़त्म करते हैं वीडियो। कभी दिल करे Patna से भी आने का ना आ सकते हैं, मतलब पचहत्तर अस्सी किलोमीटर Patna से दूर है, वर्थ है, ऐसा स्वाद है। ख़त्म करते हैं, thank you so much.